नमस्कार दोस्तों, welcome back to our educational YouTube channel learn with Viswa. तो आज हम जिस टॉपिक को करने जा रहे हैं वो है Algebra. तो चलो आज कुछ नया सीखें। दोस्तों आपको पता है कि Algebra का मतलब होता है बीजगणित, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी competitive exam के लिए। बस आप धैर्य से मेरा वीडियो देखते रहिए क्योंकि ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, इसमें बहुत सारे टाइप्स हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जो आज का पहला टाइप है उसमें क्या रहेगा, ध्यान दीजिएगा। उसमें always x plus one by x का मान टू होगा। ये एग्जाम में ऑलवेज आता है और लोग छोड़ देते हैं। अगर x plus one by x का मान टू हो तो x का power nine plus one by x का पावर नाइन का मान क्या होगा, या यहां कुछ भी दे सकता है। पहले आपको ये जानना है कि यहां क्या होगा। दोस्तों ध्यान दीजिए, अगर x plus one by x equal to two हो तो x का मान ऑलवेज वन होता है। इस बात को भूलना ही नहीं है। ये सेटिस्फाई करता है, ये प्रमाणित करता है कि x का मान वन ही होगा अगर यहां टू है तो, और यहां प्लस का सिंबल है तो। यानी यहां x का मान हम वन मानते हैं तो वन प्लस वन, और यहां भी x का मान वन इक्वल टू टू हो गया दोस्तों। वन बाई वन का मतलब वन ही होता है, यानी one plus one equal to two. तो कहने का मतलब है कि जब भी x plus one by x equal to two हो तो ऑलवेज याद रखिए, ये कंसेप्ट दिमाग में रख लीजिए कि ऑलवेज उसका x का जो मान होगा वो वन ही होगा, और इसीलिए यहां टू आया होगा। ये प्रमाणित है दोस्तों, ये सेटिस्फाइड है, इसमें कुछ नहीं करना है आपको, बस x का मान जहां भी आप पुटअप करना है आप पुटअप करिए और आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन हमारा ये है दोस्तों, अगर इसका मान टू है तो x का power nine plus one by x का पावर नाइन का मान क्या होगा, यानी इसका मान ज्ञात करना है तो कुछ नहीं करना है, तो बस x के पास वन पुटअप कीजिए, पावर नाइन प्लस वन है, फिर x के पास वन पुटअप कीजिए, पावर नाइन इक्वल टू क्या होगा, किसी भी वन का कितना भी पावर हो वन ही होता है, पता है आपको, प्लस वन डिवाइडेड बाई यहां भी वन का जितना भी पावर हो वन ही होगा, इक्वल टू टू, यानी आंसर इसका टू हुआ दोस्तों। तो चलिए क्वेश्चन हम देखते हैं जो कि ऑलरेडी प्रीवियस एग्जाम में पूछा हुआ है दोस्तों। ये दोस्तों SSC cpo 2014 में पूछा हुआ है। देखिए कितना टिपिकल लग रहा है देखने में, यानी x plus one by x equal to two हो तो x का power two thousand thirteen plus one divided by x का पावर टू थाउजेंड थर्टीन का मान ज्ञात करें। देखकर ही लोग भाग जाएगा कि बहुत ही मुश्किल है। नहीं दोस्तों, अगर यहाँ टू है यानी किसका value x plus one by x का वैल्यू टू है तो ऑलवेज x का मान वन होगा। मैं यहां बताया भी कैसे होता है, बस आपको ये दिमाग में सोच ही लेना है कि x का मान वन ही होगा अगर x plus one by x equal to two दिया है तो। तो चलिए अब यहां क्या करना है, x के पास हमको अब इसी को सॉल्व करना है, तो x के पास हमको वन करना है, वन का पावर Two zero one three plus one, इसका वन लिए डिवाइडेड बाई एक्स का मान क्या होगा, वन होगा, और पावर क्या है टू जीरो वन थ्री। आपको ये पता ही है दोस्तों कि वन का पावर जितना भी हो वन ही होता है, तो जितना भी पावर दे दीजिए वन होगा, प्लस वन बाई वन, तो वन बाई वन का मतलब भी वन होता है, वन और वन जाएगा तो वन ही बचेगा, आप जान रही है, तो one plus one equal to two. तो दोस्तों है ना आसान। तो ये आपका टाइप वन हो गया, और टाइप वन से ऑलवेज क्वेश्चन पूछता है, आप ध्यान दीजिएगा। और आप क्वेश्चन बैंक जब लेकर बैठिएगा तो इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे और आप देखते ही उसका आंसर बना दीजिएगा, कलम की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों हम टाइप वन समाप्त करते हैं, अब चलते हैं टाइप टू की तरफ। तो दोस्तों ये टाइप टू का क्वेश्चन है, देखिए कैसे बनाते हैं इसको। इसमें क्या होगा दोस्तों, यहाँ कोई भी मान दे सकता है आपका, x plus one by x का मान यहाँ पांच दे सकता है, छह दे सकता है, यहाँ कुछ भी दे सकता है। हो तो x square plus one by x square equal to what. देखिए दोस्तों इसका कंसेप्ट भी मैं अभी आपको बताऊंगा, पहले आप ट्रिक जान जाइए। यहाँ ऑलवेज इस कंडीशन में प्लस आएगा, ऑलवेज प्लस। यहाँ माइनस और प्लस दोनों हो सकता है। यहाँ देखिए प्लस है तो यहाँ माइनस है, यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है आपको कि ये जो होगा क्वेश्चन वाला भाग जो होगा वो क्या होगा आपका, ऑलवेज प्लस में आएगा, ये कभी माइनस में नहीं आएगा। ये ट्रिक के लिए जो अभी ट्रिक हम देने जा रहे हैं, यहां माइनस में आएगा तो क्या होगा वही मैं बताऊंगा अभी। अगर जो हम अभी ट्रिक अप्लाई करने जा रहे हैं वो ऑलवेज यहां प्लस वाले सिंबल होंगे तभी वो लागू होगा। कहने का अर्थ है कि यहां जो कंडीशन क्या होता है कि प्रश्न का भाग हमेशा प्लस में ही होगा, आर एच hand right hand side, यानी प्रश्न वाला भाग हमारा ये हुआ, ये R H right hand side वाला भाग है, ये हमेशा प्लस में होगा। जो मान है वो प्लस या माइनस दोनों में हो सकता है, ध्यान दीजिएगा। जो मान यानी यदि x plus one divided by x का मान क्या है, पांच है, तो ये वाला जो है ना पोर्शन ये माइनस और प्लस दोनों में हो सकता है। तब सॉल्व करते समय अब क्या करेंगे, प्लस रहने पर माइनस और माइनस रहने पर प्लस, तो यहां तो कंडीशन प्लस का ही है, यहां का कंडीशन हम देखेंगे कि यहां प्लस या माइनस। अगर प्लस है तो सॉल्व करते समय हम देखिए कैसे माइनस करते हैं, और यहां माइनस है तो कैसे हम प्लस करते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, कितना आसान होता है। देखिए जो वैल्यू दिया है उसका स्क्वायर, और यहां प्लस है तो माइनस और टू, बस हो गया, यानी 25 minus two equal to twenty three answer दोस्तों। अब देखिए इसका मान यहां क्या है, सिक्स है, और यहां माइनस का सिंबल है, कुछ नहीं, जो वैल्यू दिया है उसका स्क्वायर माइनस है, यहां ध्यान दीजिएगा तो प्लस टू हो गया दोस्तों।
छत्तीस plus two equal to thirty eight हमारा आंसर। तो अब इससे आसान क्या हो सकता है दोस्तों, आप खुद बताइए। लेकिन ये कंसेप्ट आया कहां से वो बताना बहुत जरूरी है आपको। तो चलिए कंसेप्ट कहां से आया उसको देखते हैं। यानी ये कहां से आ रहा है कि यहां प्लस यहां माइनस कैसे हुआ, लेकिन आप समझ लीजिए कि ऐसा जहां भी कंडीशन हो इसमें प्लस ही होगा, यानी क्वेश्चन वाला भाग में ऑलवेज प्लस होगा, यहां प्लस और माइनस हो सकता है। बहुत ही आराम आराम से जो भी वैल्यू दिया है उसका स्क्वायर, प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस टू, बस हो गया सॉल्व। तो कंसेप्ट आपको बताता हूं, कंसेप्ट बताने में थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग होगा, लेकिन आपको पता चल जाएगा कि कहां से आता है दोस्तों। तो मेरा वीडियो अवश्य देखिएगा, ये नहीं कि बहुत लंबी वीडियो है तो, तो छोड़ दें, छोड़िएगा तो आपको लॉस होगा। ये दोस्तों क्या है, ये प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर आधारित है हमारा, ये बात का ध्यान रखिएगा। तो क्या होता है, A square plus B square plus two A B, यही ना होता है हमारा। और इसमें क्या होता है, A square plus B square minus two A B. अब देखिए दोस्तों, यानी ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो या ए माइनस बी का होल स्क्वायर, दोनों में A square plus B square, A square plus B square आ रहा है। ध्यान दीजिए, A square plus B square, A square plus B square, ये तो समझ गए ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर क्या होगा। अब इसे हम मिटाते हैं। तो ऐसे ही x plus one by x, यही है, ए और बी हो गया दोस्तों, ये ए हुआ ए बी हुआ, तो इसका स्क्वायर करेंगे, ध्यान दीजिएगा बहुत ही आराम से बनेगा। तो क्या होगा, A square plus B square, यानी बी स्क्वायर ये हुआ, ये बी हुआ तो इसका स्क्वायर, वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही रह जाएगा, plus two A B, two A B क्या है दोस्तों, तो टू गुने ए क्या है एक्स और गुने बी क्या है वन बाई एक्स। यहां तक तो क्लियर हुआ। तो इससे ये क्या हुआ, चला गया, कट गया, तो बचा क्या दोस्तों, X square plus one by x square, और ये क्या है मान, ध्यान ध्यान दीजिए, x plus one by x का स्क्वायर, यही था, यही हम निकाल रहे हैं अभी, यानी ए प्लस बी का स्क्वायर निकाल रहे हैं। तो ये जब प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस, तो क्वेश्चन क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इसका मान निकालना है केवल, हमको यही मान निकालना है यहाँ, तो प्लस में है तो प्लस में मान निकाल रहे हैं, तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, इसका मान निकालेंगे जब तो ये वाला पार्ट इधर चला जाएगा, यानी x plus one by x का माइनस, ये प्लस वाला टू आए इधर जब आएगा, ये इक्वल टू का इधर आएगा तो माइनस हो जाता है, इक्वल टू क्या हुआ, x square plus one by x square, यानी A square plus B square, इसका मान जब होगा प्लस में जब हम आएगा हमेशा, ये बात याद रखिएगा। तो देखिए यहाँ प्लस में है तो यहाँ दो माइनस किए, यहाँ प्लस में है तो हम यहाँ दो माइनस किए दोस्तों, क्योंकि ये हमारा प्लस वाला इधर माइनस हो गया। अब देखिए आपको ये तो पता चल गया कि यहाँ जब प्लस होगा तो यहाँ माइनस होगा, क्यों? यहाँ देख लिया, क्योंकि यहाँ प्लस है तो हम यहाँ ऑलवेज सॉल्व में क्या करते थे, माइनस टू करते थे, यही माइनस टू है यहाँ। और वैल्यू क्या चीज का है, x square plus one by x square, ये हमेशा प्लस में ही रहेगा, माइनस में नहीं रहेगा। बस कुछ नहीं, अब यहाँ माइनस करके देख लीजिए ना, केवल मैं सिंबल चेंज करता हूं और देखिए फिर क्या कंडीशन बनता है। यहाँ ए माइनस बी का होल स्क्वायर करते हैं तो क्या होता है, A square plus B square minus two A B, ध्यान दीजिएगा माइनस टू ए बी, बस बन गया। तो ए माइनस बी का whole square minus A square, ये कटेगा सब ज्यों का त्यों, यहाँ प्लस की जगह फिर माइनस हो जाएगा। ध्यान दीजिए कहां से कंसेप्ट आया, कहां से ट्रिक बना, वो मैं बता रहा हूं आपको। अब देखिए ये तो आप समझ गए, अब यहाँ आइए। अब जब इसको हम, क्योंकि हमको तो ये वैल्यू निकालना है दोस्तों, तो ये वैल्यू के लिए हम ये माइनस टू को इक्वल टू इधर करेंगे तो यहाँ क्या होगा, प्लस होगा। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, तो यहाँ क्या था, ये माइनस, कहने का मतलब है कि यहाँ जब माइनस है, माइनस वाले में क्या ठीक अप्लाई कर रहे हैं, जो वैल्यू है उसका स्क्वायर प्लस टू, तो यहाँ क्या होगा, जो वैल्यू है मान लीजिए माइनस में जो वैल्यू है उसका स्क्वायर क्या छह, अब प्लस टू टू करेंगे, समझ गए दोस्तों। तो इसलिए यहाँ प्लस रहता है, यानी यहाँ प्लस रहेगा तो माइनस टू करेंगे, और यहाँ माइनस रहेगा तो प्लस टू करेंगे। किसका, इसका वैल्यू का स्क्वायर माइनस टू प्लस में, और वैल्यू का स्क्वायर प्लस टू माइनस वाले कंडीशन में, यहाँ ऑलवेज यही रहेगा। तो हमारा ये जो पार्ट था वो पार्ट टू है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन लेते हैं और टाइप टू यहाँ समाप्त करते हैं, फिर चलते हैं टाइप थ्री की तरफ। तो दोस्तों ये टाइप टू का क्वेश्चन है। यहाँ जो भी वैल्यू हो दोस्तों, प्लस माइनस में जो भी आए कोई दिक्कत नहीं है, प्लस और माइनस दोनों में हो सकता है। यहाँ a x plus one by x equal to four root three या फिर x minus one by x equal to four root three, ये भी हो सकता है। तो यहाँ लेकिन प्लस में होगा, याद रखिएगा ऑलवेज प्लस में होगा। कब? जब हम ये ट्रिक लागू करेंगे। यहाँ माइनस भी हो सकता है तो हमारा ट्रिक अलग लागू होगा, वो हम आगे बताते हैं। तो चलिए इसको हम करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, बताए हैं, यानी जो वैल्यू दिया है उसका स्क्वायर, कुछ नहीं, आराम आराम से क्या है इसका स्क्वायर जब कर देंगे, ऐसा ध्यान दीजिए, और यहां प्लस है तो माइनस टू बन गया। यहां जब इसका स्क्वायर करेंगे तो चार चौका सोलह, या रूट जो है तीन से बाहर जाएगा तो तीन हो जाएगा, और सोलह में तीन से गुना सोलह तीन अड़तालीस, ये तो आप समझ रहे होंगे। Minus two equal to forty six हमारा आंसर होगा दोस्तों। तो इतना फास्ट, इतना सरल और कहाँ मिलेगा आपको दोस्तों। तो इसलिए तो कहता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जितना जल्द हो सब्सक्राइब कीजिए और, और लाभ ही लाभ उठाइए दोस्तों, क्योंकि बहुत ही सटीक फैक्ट आपको दिया जाता है यहाँ। आप देखिए बहुत अच्छा लगेगा। हमारे चैनल को अवश्य आप सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स करना कभी नहीं भूलिए। जहाँ भी दिक्कत हो आप मेरे चैनल पर दिए हुए नंबर से कांटेक्ट भी कर सकते हैं, या फिर आप मेरे कमेंट बॉक्स या फिर मेरे ईमेल आईडी पर अपना व्यू या अपना क्वेश्चंस जो भी है लिख सकते हैं। तो दोस्तों अब हम टाइप थ्री की तरफ चलते हैं।
तो Dear Friends, ये टाइप थ्री है और देखते हैं ये कैसा होता है। जैसे देखिए, अगर a plus one by a equal to five हो तो a minus one by a equal to what, या a minus one by a equal to five हो तो a plus one by a equal to what. Condition क्या है दोस्तों, इसमें अगर यहां प्लस रहेगा तो यहां माइनस रहेगा, यानी मान जो प्लस में दिया रहेगा तो वैल्यू जो निकालना है वो माइनस में निकालने के लिए देगा, और जब मान माइनस में दिया रहेगा तो वैल्यू जो निकालना है वो प्लस में पूछेगा। ये बात का पहला ख्याल रखना है, समझ गए। काफी आपको लगेगा कि इतना पढ़ा रहे हैं, बहुत कंफ्यूज हो रहे हैं, हम कैसे करेंगे। कुछ कंफ्यूज नहीं होना है। Practice makes a mind perfect. आप प्रैक्टिस कीजिएगा, सब याद हो जाएगा, दिमाग में बैठ जाएगा दोस्तों। और इसका तो कंसेप्ट भी है, मैं तो कंसेप्ट भी बताता हूं, ऐसा नहीं कि बस ट्रिक दे दिया और छोड़ दिया आपको। कंसेप्ट कहां से ट्रिक उपजा है, पैदा हुआ है, वो भी मैं बताने वाला हूं आपको और बताता भी हूं। तो देखिए ये हो गया कि कंडीशन क्या है कि यहां प्लस रहेगा तो यहां माइनस पूछेगा, और यहां अगर माइनस होगा तो यहां प्लस पूछेगा। और सॉल्व करते समय क्या करेंगे कि जो यहां चिन्ह रहेगा उसी को लिखेंगे। इसका ट्रिक क्या होगा दोस्तों, अंडर रूट बहुत ही इंपॉर्टेंट, वैल्यू का स्क्वायर प्लस माइनस फोर, बस बन गया। ये कहां से आया, इसका कंसेप्ट मैं अभी बताऊंगा आपको। पहले ये ट्रिक समझ लीजिए, काफी आसान होता है बनाना। तो यहाँ अंडर रूट क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, वैल्यू क्या है फाइव, तो फाइव का स्क्वायर, यहाँ क्वेश्चन में क्या है माइनस, तो यहाँ भी माइनस होगा क्या फोर, यानी अंडर रूट पच्चीस माइनस फोर इक्वल टू क्या हो गया अंडर रूट ट्वेंटी वन, हमारा इसका आंसर हो गया। बस बिल्कुल इसी के जैसा ये भी, इस भी क्या हुआ अंडर रूट वैल्यू का स्क्वायर यानी पाँच का स्क्वायर प्लस है तो यहाँ प्लस फोर, यानी अंडर रूट पच्चीस plus four equal to under root twenty nine. बस बन गया दोस्तों, ऐसे ही बनेगा, इतना ही सिंपल है। तो ये कहां से ट्रिक बन रहा है इसको जानना आपको बहुत जरूरी है। तो चलिए उसको भी हम देखते हैं दोस्तों। तो ये तो आप समझ गए, यहाँ मैं मिटाता हूँ, फिर करूंगा मैं इसको, आप मैं आपको समझा दूं अच्छी तरह से। आपको ये पता है दोस्तों, ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर इक्वल टू होता है फोर ए बी। क्वेश्चन का पैटर्न क्या होता है दोस्तों, यही होता है ना, ये ए हो गया और ये बी हो गया, इसका स्क्वायर माइनस माइनस बी का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा फोर, ए का मान क्या है ध्यान दीजिएगा, ए अब बी का मान क्या है, वन बाई ए, यही ये कट गया दोस्तों, तो क्या बचा, फोर बच गया आपका। तो ये पूछता है या नहीं, तो ये पूछता है एग्जाम में, तो क्या होगा, a plus one by A का होल स्क्वायर इक्वल टू, यहाँ चार है, इसको इधर ले जाइए तो ये सिंबल माइनस है तो इधर जाएगा इक्वल टू का तो क्या होगा, प्लस हो जाएगा, तो one A plus one by A का होल स्क्वायर, आई प्लस फोर है तो प्लस फोर, यही तो है। ये A plus one by A equal to का होगा, तो स्क्वायर है तो इधर चला जाता है तो रूट हो जाता है, अंडर रूट हो जाता है, तो A minus one by A का होल स्क्वायर प्लस फोर, यही ना है वैल्यू का स्क्वायर प्लस फोर, यानी यानी हमारा ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है ना, A minus one by A equal to five, तो A plus one by A equal to what, यही था। तो यहाँ क्या है, A plus one by A पूछ रहा है, मान लीजिए A minus one by A का होल स्क्वायर, तो A minus one by A five हमारा था, उसका होल स्क्वायर हम करते थे, ध्यान दीजिएगा अंडर रूट में, अंडर रूट भी क्यों, और यहाँ प्लस फोर, क्यों प्लस फोर, क्योंकि बताए थे कि क्वेश्चन में जो रहेगा वही, तो क्वेश्चन में प्लस है तो प्लस फोर, प्लस फोर कहाँ आया, देखिए यहाँ प्लस फोर आया है, प्लस फोर हम यहाँ प्लस में निकाले, अगर आपको माइनस में निकालना है तो देखिए क्या आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा, इसका ज्यों का त्यों रख दीजिए, A plus one by A का स्क्वायर ज्यों का त्यों रहेगा, और ये प्लस है तो इसको यहाँ माइन इधर लाएगा तो ये माइनस फोर हो जाएगा, और equal to A minus one by A, A square है तो इसको हटिया हटाएगा तो यहाँ अंडर रूट आ जाएगा, यानी ये भी आ गया आपका A minus one by A कहाँ से आया, जो भी वैल्यू दिया था उसका स्क्वायर माइनस फोर, माइनस में था तो माइनस फोर, यही क्वेश्चन, यही कंसेप्ट। तो चलिए और एक आध क्वेश्चन इस पर हम देखते हैं दोस्तों। तो ये टाइप थ्री है टोटल, देखिए करते हैं कैसे, अंडर रूट वैल्यू का स्क्वायर सात सात उनचास प्लस है यहाँ तो plus four equal to root fifty three, आप इसको समझ गए। अब चलिए इसको करते हैं वैल्यू का, देखिए वैल्यू का स्क्वायर यानी अंडर रूट में जाएगा तो वैल्यू क्या है, अंडर रूट फिफ्टी थ्री का स्क्वायर माइनस फोर, तो फिफ्टी अंडर रूट का जब स्क्वायर करते हैं तो ये रूट हट जाता है, तो फिफ्टी थ्री हुआ यहाँ माइनस फोर इक्वल टू क्या हुआ, अंडर रूट फोर्टी नाइन, और इसका आंसर हुआ सात, सात सात उनचास। एट के power eighty seven plus one by eight के power eighty seven equal ten, तो एट के power eighty seven minus one by eight के power eighty seven equal to आठ। दोनों तरफ पावर एक जैसा है, कोई बात नहीं है, यहाँ प्लस रहेगा तो यहाँ माइनस और यहाँ माइनस रहेगा तो यहाँ प्लस, ये बात ध्यान दीजिएगा। तो ये ऐसा ही बनेगा जैसा हम बनाए हैं, यानी इसका स्क्वायर वैल्यू का स्क्वायर, यहाँ माइनस है तो माइनस फोर बन गया आपका, क्या हुआ सौ minus four equal to under root ninety six, इसको भी सॉल्व करेंगे फोर रूट छः। हमको लगता है कि आप टाइप थ्री बिल्कुल समझ गए होंगे। अब चलिए हम टाइप फोर करते हैं। तो दोस्तों ये टाइप फोर है और टाइप फोर क्या है ध्यान दीजिए, बहुत ही आसान है। X plus one by x का मान फाइव हो तो x square minus one by x square का मान क्या होगा। ये क्या है, अगर आप केवल यहाँ प्लस कर दीजिएगा दोस्तों ना तो ये टाइप टू हो जाएगा। और टाइप टू कितना आसान था आपको याद है ना, बस यहाँ भी वही है, जो वैल्यू है उसका स्क्वायर और यहाँ प्लस है तो माइनस है, माइनस है तो प्लस टू, तो यहाँ प्लस है तो माइनस टू इक्वल टू क्या हुआ पच्चीस और माइनस टू ट्वेंटी थ्री। यही हमारा क्या था, टाइप टू था। अगर यहाँ प्लस रहता तब, लेकिन दोस्तों यहाँ प्लस नहीं है, यहाँ माइनस है, तो माइनस है तो क्या ये होगा, नहीं। अगर एग्जाम में ऐसा बना दिए तो गलत, कभी ऐसा नहीं होगा। तभी ऐसा होगा जब यहाँ प्लस हो, केवल प्लस हो, माइनस के कंडीशन में ये चेंज हो जाता है। और ये क्या होता है अब चलिए हम देखते हैं, बहुत मजा आएगा आपको, बस मेरे साथ चलिए, बहुत आराम आराम से सब कुछ समझ जाइएगा, ध्यान दीजिएगा। आप इसको तो समझ रहे होंगे, इसका मान क्या होता है, अगर इसको हम तोड़ेंगे बनाएंगे A square minus B square, ध्यान दीजिएगा A square minus B square equal to क्या होता है, A plus B into A minus B. आप तो ये जानते हैं, ये तो आप ऑलवेज जानते हैं, कहीं दिक्कत नहीं है आपको, तो बस यही तो है। और हम यहाँ इसका वैल्यू यहाँ निकाल दिए, इसका वैल्यू ये होता है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा, पहला पार्ट क्या होगा, x plus one by x, कोई दिक्कत नहीं, इंटू दूसरा पार्ट का हुआ x minus one by x. इसका मतलब क्या है, ये ए हुआ ये बी हुआ। अगर आप इसको ए और इसको बी मानते हैं तो क्या होगा, A square minus B square क्या होता है, A plus B into A minus B, तो A plus B into A minus B बन गया दोस्तों। अब क्या, आप तो बहुत ही मजा से बनाएगा आप। तो दोस्तों यहां तो दिया हुआ है ए प्लस बी का मान तो दिया हुआ है, A plus A by x का मान यहां क्या है, पांच है, इंटू, अब जब ये अभी पार्ट थ्री में पढ़े हैं दोस्तों, A plus one by x equal to five हो तो a minus one by x क्या होगा, तो यही ना a minus one by x है, यहां ध्यान दीजिएगा। तो पार्ट थ्री में दोस्तों जब यहां प्लस रहता तो यहां माइनस रहता था, याद है, अभी तुरंत किए हैं। तो ये निकालने के लिए क्या करते थे, जो भी वैल्यू रहता था उसका पहले अंडर रूट करते थे और जो भी वैल्यू रहता था उसका स्क्वायर, और माइनस है तो माइनस और प्लस रहता तो प्लस, तो यहाँ माइनस है तो माइनस और क्या है फोर, यही करते थे दोस्तों, आपको याद होगा। तो हमारा ए प्लस बी और ए माइनस बी का वैल्यू यहाँ आ गया। तो क्या हुआ दोस्तों, ये ये पांच इंटू यहाँ क्या हो गया पच्चीस minus four equal to five अंडर रूट ट्वेंटी वन, हमारा यही आंसर होगा इसका। तो ये जो था हमारा, ये जो पार्ट था हमारा, ये टाइप थ्री से ही रिलेटेड है दोस्तों, क्योंकि टाइप इसको जब हम तोड़ेंगे दो पार्ट में तो एक तो इसका वैल्यू ऑलरेडी दिया हुआ निकल जाएगा और एक पार्ट थ्री टाइप का कर देंगे। हाँ, आपको अब दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कंडीशन क्या है कि यहाँ ऑलवेज माइनस आएगा। तो चलिए हम टाइप फोर भी यहाँ समाप्त करते हैं दोस्तों। अब चलते हैं टाइप फाइव की तरफ। मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसा भी क्वेश्चन पूछता है और पूछ सकता है कभी भी कि x minus one by x equal to eleven हो तो x का मान क्या होगा। इसमें भी बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर हमारा x minus one by x का मान पता है हमें, तो हम x plus one by x का मान भी निकाल सकते हैं ना, निकाल सकते हैं दोस्तों। और वो टाइप थ्री है। टाइप थ्री में क्या था, इसमें क्या कर देंगे, अंडर रूट और इलेवन का स्क्वायर, और हमको प्लस निकालना है ना, प्लस ये माइनस में तो प्लस फोर बन गया दोस्तों। अब यही तो बनाना था आपका, तो बन गया। अब x का मान निकल गया, कितना आराम से x का मान निकला, ध्यान दीजिए, बहुत ही आराम आराम से निकल गया, कोई दिक्कत ही नहीं हुई। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे दोस्तों, तो ये मान लीजिए वन है समीकरण या टू टू समीकरण हो गया, तो ये प्लस और ये माइनस ये तो गया। अब क्या बचा यहाँ, टू एक्स बचा इक्वल टू, अब इसको हम जोड़ देंगे, मान लीजिए यहाँ इलेवन है प्लस अंडर रूट में जाएगा, ये क्या होगा 121 और प्लस चार करेंगे तो 125। तो ये मान किसका हो रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। तो x का जब मान करेंगे इसको, अब x निकालेंगे तो यहाँ टू हट जाएगा, x बच गया और इसको डिवाइड टू कर देंगे। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, तो इतना पर भी छोड़ सकते हैं, नहीं तो एक स्टेप और जा सकता है। यहाँ इलेवन हुआ, ध्यान दीजिएगा, प्लस पच्चीस में पाँच से गुना करेंगे तो क्या होगा, एक सौ पच्चीस होगा, तो पच्चीस जो है अंडर रूट से बाहर आ जाएगा तो पाँच होगा, पाँच रूट पाँच डिवाइडेड बाई टू, हमारा यही आंसर हुआ दोस्तों। तो x का मान हमारा ऐसे निकलेगा। जिससे एक और बना लीजिए दोस्तों, यही सब रहने दीजिए, केवल यहाँ प्लस करके यहाँ मान चार कर दीजिए, इसका मान चार हो तो अब x का मान क्या होगा। चलिए हम फिर बनाते हैं इसको, देखिए कितना आराम से बनेगा, कहीं भी दिक्कत नहीं होगी। चलिए यहां हमारा क्या x plus one by x equal to four दिया हुआ है। अब हम one minus one by x अगर नहीं निकालते हैं तो नहीं निकलेगा। तो अगर प्लस में दिया हुआ है और माइनस में पूछ रहा है तो क्या करेंगे दोस्तों, इसका वैल्यू अंडर रूट जो वैल्यू है उसका स्क्वायर और माइनस है यहां तो माइनस और क्या फोर, यही ना है और तो कुछ है नहीं। तो चलिए अभी इसको हम यही सॉल्व कर देते हैं दोस्तों। तो ये plus one by x minus one by x ये चला गया, टू एक्स इक्वल टू क्या बचा फोर प्लस, क्योंकि इसमें प्लस का प्लस का संबंध है हमारा, अंडर रूट, ये चर्चों का सोलह हुआ और सोलह में से चार जाएगा बारह, और अगर x का मान निकालना है तो यहाँ टू जाएगा, यहाँ से मल्टीप्लाई है तो यहाँ डिवीजन में चला जाएगा टू, और इसको क्या लिख सकते हैं फोर, ये बारह को क्या लिख सकते हैं और प्लस, ये जब बारह है तो इसमें चार तीन ही बारह, तो चार और तीन, तो यहाँ अंडर रूट यहाँ चार और गुने तीन भी कर सकते हैं, और चार जब बाहर आएगा दोस्तों तो दो दूनी का चार, दो हो जाएगा यहाँ, और यहाँ ये तीन यहाँ हो जाएगा। अगर आपको नहीं आता होगा ये सब तो ध्यान दीजिएगा, ये जानना जरूरी है आपको। ये हो गया यानी four plus two root three divide by two, और एक स्टेप लेके जा सकते हैं, यानी ये दो से ये गया, यहाँ भी चला गया दो, यानी टू प्लस रूट थ्री हमारा आंसर होगा दोस्तों, यानी x का मान हमारा two plus under root three होगा। तो चलिए इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन हैं आप बनाइए, बहुत ही मजा आएगा। और टाइप थ्री टाइप फोर ये सब करने का मतलब है मेरा कि थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर हो, अलग अलग एक में भी पढ़ा सकते थे, लंबा खींच सकते थे। तो चलिए अब हम टाइप सिक्स करते हैं। ये टाइप सिक्स में मैं इसको कर रहा हूं। इसमें क्या है कि क्यूब पूछ रहे हैं, क्यूब। तो देखिए अब यहाँ क्यूब पूछ रहा है दोस्तों, अभी क्यूब हम नहीं किए थे, अभी कर रहे हैं हम लोग। इसका कंडीशन आप भी देखिए, इसमें लिखा हूं आरएचएस और एलएचएस, कहने का मतलब कि जो वैल्यू वाला पोर्शन है उसमें जो सिंबल है यानी प्लस, और जो क्वेश्चन वाला सिंबल है उसमें भी प्लस, यानी ये दोनों में या तो एक जैसा चिन्ह है, या तो प्लस रहे या तो माइनस रहे, तब ही ये ट्रिक लागू होगा। यहाँ वैल्यू कुछ हो सकते हैं, ऐसा नहीं कि फाइव हो सकता है, कुछ भी वैल्यू हो सकता है। मैं एग्जाम्पल के लिए दिया हूँ। कहने का मतलब कि हमारा दोनों तरफ सिंबल एक होना चाहिए। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत ही आसान ट्रिक है, ध्यान फरमाइएगा। क्यूब है तो क्यूब कर दें किसका, ये वैल्यू का। वैल्यू क्या है, ध्यान दीजिए फाइव, तो फाइव का हम क्या करेंगे, क्यूब। आपको समझाने के लिए इतना स्लो यहाँ क्यूब कर दिए। अब क्या होगा दोस्तों, यहाँ यही अब समझना है, घबराना नहीं है। ये दोनों अगर प्लस में रहे तो यहाँ माइनस होगा, माइनस क्या होगा, फिर वही क्या फाइव इंटू क्या थ्री, नहीं समझ में आ रहा है तो ये फाइव इंटू थ्री कर दीजिए। ये जो है ना फाइव का पावर थ्री, इसी का है फाइव इंटू थ्री कर दीजिए, यानी क्यूब से रिलेटेड है तो यहाँ थ्री हुआ, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, यहाँ लिख देते हैं, ध्यान दीजिए। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या हमारा, सॉल्व करते समय जो सॉल्व हम करेंगे सॉल्व करते समय क्या करें, माइनस को हम प्लस करेंगे और जो प्लस में होगा उसको हम माइनस वैल्यू लेंगे, समझ गए। तो यहाँ प्लस में है दोनों तो माइनस किए, बन गया। अब इससे आसान क्या हो सकता है, तो यहाँ हुआ 125 माइनस 15 यानी आंसर हो गया 110। अब इससे आसान क्या होगा दोस्तों, बस यही आपको ध्यान देना है कि सिंबल दोनों एक हो, या तो प्लस हो या फिर माइनस हो, कुछ नहीं। अब यहां देखिए 4 का क्यूब, देखिए माइनस है तो प्लस, ये दोनों माइनस है तो यहां प्लस, यही 4 को लिखिए और इसको पावर वाला को गुना कर दीजिए, क्या हुआ चौसठ प्लस बारह इक्वल टू सेवेंटी सिक्स हो गया आंसर दोस्तों। इसमें अब ज़्यादा एग्जाम्पल देने की जरूरत ही नहीं है। इस टाइप का क्वेश्चन रहे तो ऐसे ही बनाएंगे दोस्तों, कहीं कुछ नहीं सोचना है, इसी तरह बनेगा, आराम आराम से बनेगा। लेकिन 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 ध्यान दीजिएगा, अभी तुरंत मैं आपको बता रहा हूं कि क्वेश्चन जरूरी है थोड़े कि ऐसा हो सकता है, क्वेश्चन ऐसा भी हो सकता है ना, यहां प्लस नहीं करके माइनस कर दे और यहां प्लस रहे। ध्यान दीजिए, ये तो आप टाइप समझ गए, इसी में हम आगे बढ़ रहा हूं। क्वेश्चन वही है, केवल सिंबल चेंज कर रहे हैं। तो क्या करना होगा दोस्तों, इसका ख्याल रखिए, बहुत आराम से बनेगा। अब हमारा क्या हुआ, सिंबल चेंज हो गया। अब इसको हम हटाते हैं क्योंकि हमारा ये सिंबल एक था, इसके लिए था, ये अभी भी रहेगा मेरा। चलिए देखते हैं, इसको भी मिटा दीजिए, सिंबल चेंज करके मैं उसी को समझा रहा हूं पहले। यहां ये तो निकालना है, क्लियर है, यहां माइनस हो गया तो सिंबल हमको एक करना है, यानी यहां प्लस है तो यहां भी प्लस करना होगा, माइनस के जगह हमको प्लस करना होगा। तो हमें अब प्लस का मान निकालना होगा, यानी x plus one by x. तो हम तो पढ़े हैं दोस्तों कि अगर x minus one by x का मान पांच हो तो x plus one by x का मान क्या होगा, तो बस वही तो कर देना है। तो इसके लिए टाइप थ्री कर दीजिए दोस्त, टाइप थ्री। अब यहां हमको प्लस करना है क्योंकि सॉल्व करना है, यहाँ प्लस है तो प्लस ही चाहिए, यहाँ तभी सॉल्व होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो यहाँ अगर माइनस में दिया हुआ है तो प्लस तो निकाल लेना है। टाइप थ्री जो पढ़ा है बस वही है दोस्तों। तो क्या होता है, x plus one by x का मान निकालने के लिए अंडर रूट, ध्यान दीजिए कितना आसान है दोस्तों। अंडर रूट के बाद जो वैल्यू दिया रहता है उसका स्क्वायर निकालते थे हम लोग, और यहाँ प्लस है तो प्लस, माइनस तो माइनस कर देते हैं, ठीक है, प्लस, और यहाँ क्या होगा फोर, यही ना है, यानी अंडर रूट ट्वेंटी नाइन आ गया वैल्यू। अब यहाँ प्लस के जगह अब हमारा क्या एक वैल्यू हो गया दोस्तों, x plus one by x equal to under root twenty nine.
अब बन गया, अब हमारा कोई दिक्कत नहीं है, अब तो आसान हो गया। बस आपका जो यहाँ सिंबल है वहां ये सिंबल लाना है और हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। तो बस अब हमारा ये क्वेश्चन हो गया कि x plus one by x का वैल्यू 29 हो तो x cube plus one by x cube क्या होगा। बात एक ही है, ये बराबर यही है दोस्तों, ये दोनों बराबर है, लेकिन हमें इससे बनाना पड़ेगा क्योंकि ये सिंबल में ये टिक जो हम बताएं आपको काम नहीं करेगा। तो, तो अब क्या करना है, इसका क्यू जो वैल्यू है इसका क्यू यानी 29 का क्यू, यही ना करते थे जो क्यू वाला अभी ट्रिक हम कर रहे थे। और यहाँ प्लस है तो सॉल्व करते समय माइनस बताए ना, यहाँ दोनों तरफ प्लस है तो माइनस, याद है सॉल्व में, सॉल्व के समय माइनस को प्लस और प्लस को माइनस। जो ये दिया है दोस्तों उसी का वैल्यू यहाँ लिखेंगे या गुने ये पावर जो है उसका मल्टीप्लाई कर देंगे, वैल्यू होगा 29 अंडर रूट 29। क्यों? क्योंकि तीन बार है, देखिए अब तीन बार अंडर रूट गुने अंडर रूट गुने अंडर रूट यही ना आएगा, यही आएगा, इसका मतलब यही होगा। तो दो के चलते यहाँ उनतीस आ गया और ये जो बच गया वो ये हुआ, और माइनस क्या होगा दोस्तों, ये थ्री अंडर रूट ट्वेंटी नाइन ऐसा लिख सकते हैं, twenty six under root twenty nine हमारा यही आंसर होगा दोस्तों। ये हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दो क्वेश्चन लेते हैं, एक क्वेश्चन SSC 2020-21 का पूछा हुआ भी है। देखिए कितना आराम से बनेगा, यहाँ मेन देखना है क्यूब के केस में पहले हमको यहाँ देखना है, यहाँ क्या है माइनस है तो माइनस है तो यहाँ भी माइनस होना चाहिए, माइनस नहीं है तो इसको माइनस में कर लेंगे, तो माइनस में करेंगे तो क्या होगा, x minus one by x equal to, बताए हैं अगर प्लस में मान दिया हो माइनस में इसका निकालना हो तो क्या होता है, अंडर रूट जो दिया है उसका स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, तितिरी का नौ, माइनस है तो माइनस, या माइनस में निकालना है तो माइनस क्या हुआ फोर, नौ में से चार जाएगा तो क्या बचेगा पांच, तो अंडर रूट फाइव। हमारा ट्रिक क्या है, इसका क्यूब यानी जो वैल्यू आया है उसका क्यूब, तो पांच का क्यूब, और यहां माइनस में पूछ रहा है तो प्लस हो जाएगा, यही वैल्यू जो है वो गुने जो पावर आप दिए हैं तीन का गुना कर दीजिए, बन गया। इसका मान क्या होता है five under root five plus यहां हो जाएगा three under root five equal to eight under root five हमारा आंसर हो गया दोस्तों। तो चलिए अब इसको करते हैं, बहुत ही आसान। देखिए पूछा हुआ है 2020-21 में, तो इसको हम लोग माइनस में कर लेते हैं। माइनस करने के लिए क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, x minus one by x हम करने जा रहे हैं, क्या होगा ध्यान दीजिएगा, अंडर रूट से आएगा, जो वैल्यू है उसका स्क्वायर क्या है वैल्यू अंडर रूट थर्टीन है, ध्यान दीजिएगा इसका स्क्वायर, और माइनस यहाँ है, माइनस में करना है तो यहाँ माइनस फोर होता है, अंडर रूट थर्टीन का स्क्वायर जब करेंगे तो थर्टीन हो जाएगा, और माइनस फोर, और जब इसको हम करेंगे तो क्या होगा under root nine equal to three, three आ गया दोस्तों। X minus one by x का मान क्या हुआ थ्री हो गया। तो बहुत आसान, तो करते क्या है, जो पावर आया दोनों माइनस में आ गया, ध्यान दीजिएगा यहाँ भी माइनस और यहाँ माइनस, तो अब क्या करेंगे, जो वैल्यू दिया हुआ माइनस में इसका उसका क्यूब यानी थ्री का क्यूब इसमें हम क्या देखते हैं, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, तो यहाँ माइनस में तो यहाँ प्लस करेंगे क्या तीन, और इसका पावर यहाँ तीन कर दीजिए, तो क्या हो दोस्तों सत्ताईस प्लस नौ इक्वल टू छत्तीस आंसर होगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों टाइप सेवन भी कर लेते हैं। दोस्तों टाइप सेवन का कुछ क्वेश्चन है जिसमें सारे टाइप्स है आपके, type two, type three, type four जितने भी अभी करा है वो सब मिलजुल कर ये बना है। यदि x plus one by x equal to three हो तो x का power four plus one by x का पावर फोर का मान क्या होगा? बहुत ही आसान है। जब टू पढ़ लिए, थ्री पढ़ लिए तो, तो फोर फाइव सिक्स एट जितना का भी पावर आएगा आप आराम से निकाल लीजिएगा, कहीं दिक्कत नहीं होगी। तो पहले इसमें क्या करते हैं, प्लस है, ध्यान दीजिएगा, प्लस है तो बहुत आसान होता है, माइनस में थोड़ा हमको कुछ और कैलकुलेशन करने पड़ते हैं, प्लस तो डायरेक्ट निकलता है। तो पहले क्या करेंगे कि पहले x square plus one by x square equal to क्या होगा निकाल लेंगे। यानी यहाँ पावर फोर है तो दो बार स्क्वायर कर दिए, मान लीजिए कोई चीज का स्क्वायर है इसका स्क्वायर कर दिए तो यही ना होता है इसका पावर फोर। तो एक बार स्क्वायर करेंगे फिर जो आएगा उसका फिर स्क्वायर उस वैल्यू का कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो वही तो है यहाँ, तो एक बार इसका स्क्वायर करेंगे तो हम बनाए हैं अभी, ये हमारा टाइप टू है, ध्यान दीजिएगा अभी टाइप टू जो पढ़े हैं वही टाइप टू है। तो वैल्यू जो है उसका स्क्वायर क्या है थ्री, तो थ्री का स्क्वायर और प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस, तो माइनस कितना टू होता है, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा सेवन, यानी सेवन आ गया दोस्तों। अब क्या करना है, अब x का पावर फोर अब जो आएगा, यानी एक बार तो x square निकाल लिए तो फिर इसी का स्क्वायर का जो वैल्यू निकाल देंगे तो हमारा x का पावर फोर का वैल्यू आ जाएगा। तो क्या होगा, इसका तो हमारा क्या आया है सेवन वैल्यू आया है, तो फिर यही ट्रिक लागू होगा, ये सेवन का स्क्वायर माइनस टू यानी उनचास का स्क्वायर माइनस टू फोर्टी सेवन हमारा आंसर होगा दोस्तों। तो यहाँ प्लस हो तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ माइनस होगा तो थोड़ा परेशानी होगी। और देखिए अब माइनस वाला करके हम आपको दिखाते हैं। देखिए कुछ नहीं, यहाँ केवल सिंबल चेंज कर दीजिए, सब कुछ ए रखिए, यहाँ सिंबल चेंज कर दीजिए। तीन भी वैल्यू रख सकते हैं, लेकिन चलिए थोड़ा वैल्यू भी चेंज कर देते हैं, पांच कर दीजिए वैल्यू। अब इसको हम बनाते हैं दोस्तों। अब देखिए थोड़ा सा दिक्कत होगी आपको यहाँ बनाने में, लेकिन कुछ दिक्कत नहीं है, आप इसके बारे में समझ रहे होंगे ये क्या है, आपको बताए हैं माइनस आता है तो माइनस वाला कंसेप्ट लागू होगा। यहाँ कौन सा कंसेप्ट लागू होगा दोस्तों, A square minus B square. ध्यान दीजिएगा क्या होता है, A plus B into A minus B, यही तो होता है। लेकिन यहाँ क्या है, ये फोर है, यहाँ फोर है, स्क्वायर की जगह फोर है, ध्यान दीजिएगा, आराम आराम से बना रहा हूं, तो इसमें स्क्वायर हो जाएगा ये दोनों। अब ये बन गया तो अब इसका मान यहां रखिए ना, तो ये फोर, ध्यान दीजिए एकदम आराम से बनेगा, माइनस वन बाई एक्स का पावर फोर, यानी ये ए और ये बी हो गया। तो क्या बताए हैं, यहां होगा x square plus one by x square हो गया, और है A square minus one by इसी कंसेप्ट पर बनेगा। ये वैल्यू आ गया मेरा। अब ये आ गया तो इसको तो निकालना बहुत आसान है। ये क्या है, टाइप टू है, इसको निकालना बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। टाइप टू ध्यान दीजिएगा, ऐसा लिखती है, हाँ टाइप टू क्या होता है, जो वैल्यू दिया है उसका स्क्वायर माइनस क्या टू, बस ये हो गया। इसमें दिक्कत होगी तो कुछ नहीं, यहां इसको तोड़ दीजिए, A square minus B square, A square minus B square क्या होता है, तो ए प्लस बी, ध्यान दीजिए, और इंटू ए माइनस बी, यही ना होता है, और तो कुछ होता नहीं, बंद तो गया। इसका, इसको हम तोड़ दिए तो A plus B into A minus B, अब हो गया। अब इसका तो हमें तो निकाल ही लिया, यहां तो कोई दिक्कत ही नहीं आपको। क्या हुआ, पचास पच्चीस माइनस टू, ये पोर्शन हमारा निकलते आ रहा है, ध्यान दीजिए। इसका क्या होता है, दिया हुआ है क्या, x plus one by x equal to five दिया हुआ है, बन गया। तो यहां दिया हुआ है, ये निकल गया। और जब x plus one by x equal to five दिया हुआ है तो x minus one by x, type three, type three जो पढ़ा है आपको, अंडर रूट जो पावर दिया हुआ है उसका स्क्वायर, ध्यान दीजिए, और यहां माइनस है तो माइनस और प्लस है तो प्लस, तो माइनस है माइनस फोर बन गया। ये टाइप थ्री हो गया आपका, ये जो दिया हुआ वैल्यू वो हो गया टाइप टू है। अब तो निकल गया, इसका मान क्या होगा, देखिए यहां फिर एक स्टेप चलते हैं, ट्वेंटी थ्री इंटू पांच इंटू पचास पच्चीस में से जब हम चार माइनस करेंगे तो अंडर रूट ट्वेंटी वन, तो जब गुना करेंगे तो यहां देखिए इसका यहां कर लेते हैं, तो यहां जब गुना करेंगे तो क्या होगा, एक सौ पंद्रह इंटू ट्वेंटी वन, तो एक सौ पंद्रह into under root twenty one answer होगा दोस्तों। तो कहीं भी आपको दिक्कत हो तो आप निश्चित मेरे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए हम अगला क्वेश्चन लेकर देखते हैं। तो दोस्तों इसमें देखते हैं क्या है, x plus one by x equal to three हो तो x का power five plus one by x का पावर फाइव का मान क्या होगा। मान लीजिए पांच एक्स का पावर फाइव है, ध्यान दीजिएगा, आपको यहां समझाने के लिए दे दिया। तो आपको पता है ना कि x का पावर फाइव कैसे होता है, x का पावर टू गुने x का पावर थ्री करेंगे तो गुना करने पर पावर जुड़ता है तो फाइव हो जाएगा। तो यहां ध्यान दीजिएगा, एक और मान लीजिए पूछा x का पावर सिक्स, तो उसमें क्या होता है, x का पावर टू का पावर थ्री, क्योंकि इसमें गुना होता है तो अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो पावर जुड़ता है। और यहां देखिए इसका स्क्वायर किए और फिर क्यू किए तो पावर छह आया, ऐसा कंडीशन होता है हमारा, ये बात का ऑलवेज ख्याल रखिएगा। तो पहले इसमें क्या करेंगे कि एक बार इसका स्क्वायर निकालेंगे, यानी x square plus one by x square equal to क्या होगा दोस्तों, कितना आसान है, टाइप टू, टाइप टू क्या है, जो वैल्यू दिया है उसका स्क्वायर, तो क्या हुआ थ्री का स्क्वायर, और प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, तो माइनस क्या है टू होता है। तो क्या हो गया दोस्तों, तितरी का नौ, नौ में से दो जाएगा सात, x square plus one by x square equal to seven आया। ध्यान दीजिए, अब निकाल लेंगे x cube plus one by x cube, तो ये क्या हो गया, तो x cube plus one by x cube क्या होगा, जो वैल्यू दिया है उसका क्यू, जो वैल्यू दिया है उसका क्यू, तो वैल्यू क्या है तीन है। ध्यान दीजिए, x plus one by x का पावर थ्री हो जाएगा, यानी जो वैल्यू है उसका पावर क्यूब होगा। माइनस है तो प्लस और प्लस है तो माइनस, यहाँ प्लस है तो माइनस तीन, और इसी का फिर क्यूब जो कि है उसका यहाँ मल्टीप्लाई करिए तो तितरी का नौ, इसका क्या होगा, तितरी का नौ नतिया सत्ताईस, सत्ताईस में से सत्ताईस में से नौ जाएगा तो क्या होगा अठारह। करेंगे दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं ना तो पावर आता जुड़ता है, यानी पावर फाइव मल्टीप्लाई करने पर होता है। तो क्या होगा, तो x का square plus one by x का square into x cube plus one by x cube equal to क्या हुआ, ये इसका वैल्यू सात है, इसका वैल्यू अठारह है। इसमें इसमें गुना करिएगा तो क्या हुआ, ध्यान दीजिए, x का पावर फाइव प्लस ये जब इसमें जाएगा, इससे जब गुना होगा तो वन बाई एक्स बचेगा। अब देखिए, अब इसमें इससे गुना करेंगे तो क्या होगा, प्लस ऊपर केवल x बचेगा, प्लस इसमें जब इससे गुना करेंगे तो ऊपर एक का एक हो जाएगा, नीचे दोनों में जब गुना होगा तो पावर जुट जाएगा, क्या हुआ फाइव इक्वल टू, इसमें जब गुना करेंगे तो वन ट्वेंटी सिक्स होगा। तो है x का power five plus one by x का पावर फाइव प्लस, अब इसको एक जगह कर दिए, x plus x plus one by x equal to एक सौ छब्बीस बन गया। अब क्या है, अब हमारा निकल गया यहीं पर देखिए, तो x का power five plus one by x का पावर फाइव इक्वल टू एक सौ छब्बीस, और x plus one by x का मान दिया हुआ है यहाँ थ्री, तो एक सौ छब्बीस में से थ्री घटा दीजिए, यानी x का power five plus one by x का पावर फाइव इक्वल टू क्या हुआ वन ट्वेंटी थ्री, और ये हमारा आंसर हुआ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए दोस्तों पावर सिक्स वाला क्वेश्चन आ गया है। यदि x plus one by x equal to three हो तो x का power six plus one by x का पावर सिक्स क्या होगा। बहुत ही आसान है दोस्तों। X का पावर सिक्स का मतलब क्या होता है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, x का स्क्वायर और यहाँ क्यूब कर दीजिए तो पावर में गुना हो जाता है, तो तीन दूनी का छह इक्वल टू एक्स का पावर सिक्स। बस इसी अनुसार बनाएंगे। तो पहले हम इसका स्क्वायर निकालते हैं, यानी a square plus one by x square equal to क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, आपको पता है जो वैल्यू है उसका स्क्वायर माइनस टू प्लस है तो माइनस माइनस टू इक्वल टू क्या होगा, तीन के नौ, नौ में से दो जाएगा, क्या हुआ सात, यानी सात हुआ। तो अब क्या करेंगे, तो यानी अब हमको x का power six plus one by x का पावर सिक्स के लिए क्या करना है, यानी टाइप सिक्स, यानी क्या करेंगे दोस्तों, यहां बताए हैं ना, एक बार स्क्वायर करना है या इस बार इसी का क्यूब करना है। तो सिक्स निकालने के लिए x का पावर सिक्स के लिए तो स्क्वायर किए हैं तो क्या आया अब यहाँ, स्क्वायर किए हैं तो वैल्यू सात आया, देखिए सात। अब इसी का क्यूब कर देंगे, यानी टाइप सिक्स, टाइप सिक्स हम करने जा रहे हैं यहाँ। तो इसका टाइप सिक्स में क्या है, जब हम क्यूब करेंगे इसका तो पहले इसका क्यूब और प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस, यहाँ प्लस है तो माइनस सात आई इंटू थ्री, इसी का गुना कर देंगे पावर का, बताएं आपको। तो क्या हो गया दोस्तों, four three four minus twenty one equal to हो गया आपका फोर वन थ्री। यही हमारा आंसर हुआ दोस्तों। तो इस टाइप के ट्रिक्स और टेक्निक्स के लिए मेरे YouTube channel learn with Viswa को अवश्य सब्सक्राइब कीजिए, पढ़िए, भविष्य गढ़िए। धन्यवाद।